अपने भोजन को चबाने के लिए आवशक मास्पेशिया नहीं होती है। इसलिए जब एक मेनक खाना निगलता है तो वो भोजन को अपने गले से नीचे धकेलने के लिए अपनी आँखों को अपने सिर के अंदर ले लेता है। आँखों की गती भोजन को मुँ में और गले के नीचे गहराई तक धकेलने में मदद करती है। इस प्रक्रिया को स्पेशल मेकेनिजम से फैसिलिटेट किया जाता है जिसे गुलर पंपिंग या ग्लोटिस पंपिंग विधी के रूप में जाना जाता है। जब एक मेढक खाना निगलता है तो वा अपने नथुने बंद कर लेता है और अपनी आँखों को अंदर लेकर मुण की छत में आगे धकेल देता है। ये क्रिया मुव में दबाव बनाने में मदद करती है और भोजन को ग्रास नली में और फिर पेट में नीचे धकेलती है।